हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए कक्षा सातवीं की Hindi विषय की कार्यपत्रक नंबर दस। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. बच्चों, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet कहती है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे हमें एक गद्यांश दिया गया है। गद्यांश है, काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है, किंतु माता बनने से पहले यदि हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज है। और थोड़ा आगे चलिए, इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा। ममता का एक और भी धागा है जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं, बहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया है। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी, थोलिड तिब्बत की बात है, मन उचट गया था, तबीयत ढीली थी, सतलज के किनारे जाकर बैठ गया। दोपहर का समय था, पैर लटका दिए पानी में। थोड़ी ही देर में उस प्रगतिशील जल ने असर डाला, तन और मन ताज़ा हो गया। इसके बाद बच्चों हमसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है, किसने नदियों को लोकमाता कहा है? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे काका कालेलकर ने। अगला प्रश्न है, माता से पहले लेखक नदियों को और किन किन रूपों में देखता है? तो इसके उत्तर में आप लिखते हैं, माता से पहले लेखक नदियों को बेटी, प्रेयसी और बहन के रूप में देखता है। अगला प्रश्न है बच्चों, थोलिड कहाँ है? तो बच्चों इसका उत्तर आप लिखते हैं, थोलिड तिब्बत में है। अगला प्रश्न, लेखक ने अपनी तबीयत ढीली होने पर क्या किया? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे, लेखक सतलज के किनारे पानी में पैर लटकाकर बैठ गया। अगला प्रश्न है, नदी को उल्टा लिखने से दीन होता है, जिसका अर्थ होता है गरीब। आप भी पांच ऐसे शब्द लिखिए जिससे उल्टा लिखने पर सार्थक शब्द बन जाए। तो बच्चों इसमें आप ऐसे ही कोई भी पांच शब्द छांट कर लिख सकते हैं जिनको उल्टा लिखने पर उनका सार्थक शब्द बनता हो। तो यहाँ पे है पहला कनक, इसका उल्टा आप करेंगे तो यह भी कनक ही बनता है। कनक का अर्थ होता है सोना। मन, मन का उल्टा बनता है नम, नम यानी नमी या फिर नरमता। अगला है दया, दया का उल्टा बनता है याद। इसके बाद सर, सर का उल्टा होता है रस। ताजा, ताजा का बनता है जाता। बच्चों आप चाहें तो इनमें से ही कोई शब्द लिख सकते हैं या फिर इसके अलावा भी अपने कोई शब्द छांट कर लिख सकते हैं।
यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.